तो भाईया बात सिधी सट है और इतनी सी बात है कि अगर आप अपने स्मार्ट फोन में TrueColor का इस्तेमाल करते हैं और उसको अगर UPI से जोड़ रखा है तो फिर आप जानो और आपका काम जाने हैं क्योंकि मुद्दा ये है TrueColor अगर आप UPI इस्तेमाल करते हैं TrueColor पर तो TrueColor में एक ऐसा automated bug आया है जो आपकी bank information को leak कर सकता है और आपके bank खाते को खाली कर सकता है इस वीडियो में आपसे हम यही बात करने जा रहे हैं कि TrueColor में ये जो bug आया है ये क्या है और इसका क्या impact दिखाई दे रहा है तो चलिए दोस्तों अब वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं TrueColor के इस bug के बारे में नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है पाउनकुमार और स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपसे बात करने जा रहे हैं TrueColor के बारे में TrueColor जिसमें हाल ही में एक अपडेट किया गया है और इस अपडेट को करने के बाद इसमें एक automated bug की report सामने आई है इस bug का जो impact TrueColor के users पे हो रहा है वो भी हम आपको बताते हैं लेकिन उससे पहले ये जानते हैं किन users के साथ ऐसा हो रहा है और क्या हो रहा है उन users के साथ पहले ये जान लेते हैं दोस्तो TrueColor ने अपनी एप में हाल ही में कुछ अपडेट किया है और play store पर इसका अपडेट भी मुझूद है अगर आप TrueColor इस्तेमाल करते हैं और अगर आपने TrueColor को latest version से अपडेट किया है तो हो सकता है आप भी ये जो bug आया है उसके शिकार हो सकते हैं इस bug का impact ये हो रहा है कि जिन TrueColor यूजर ने TrueColor में अपना UPI भी जोड़ रखा है यानि कि अपनी bank system से उसे connect किया हुआ है तो उन users के पास ICICI bank की तरफ से एक message आ रहा है जो कुछ users के पास सो मार देर रात से शुरू हुआ था जो कि मंगलवार सुबह तक काफी users के पास आया है इस message में bank की तरफ से ये बताया गया है कि आपने अपना UPI के लिए registration किया है और अगर आपने इसा नहीं किया है तो इसकी सूचना अपनी bank को देवें कुछ users के पास जब ये message आया तो उन्होंने तुरंट इस message को seriously लिया और संबंधित bank में customer care help number पर call करके इस बारे में बताया और अपने bank account, internet banking वगेरा, card वगेरा को block करवाने के लिए इस बारे में पूरी सूचना bank अधिकारियों को दी वही कुछ users ने अपना internet banking भी बंद करवा लिया है और अपने card को ऐस्ताई तोर पर फिलाल के लिए block करवाया है इस बारे में true caller का कहना है कि true caller का जो update जारी किया गया है उसमें कुछ तकनिकी खामी रह गई थी और उसमें कुछ ऐसा automated bug आया है जो UPI system को bank के पास automatic registration के लिए भेद देता है और ऐसे में true caller ने ये आसेंका भी जताई है कि जो true caller के user है और UPI का इस्तेमाल इस app के जरियक करते हैं तो उनके साथ कही ना कहीं कुछ fraud किस्म का कुछ हो सकता है तो ऐसे में फिलाल आपको आवश्यक्ता ये है कि आप अगर true caller इस्तेमाल कर रहे हैं और वैसे तो अगर आपने इस true caller को अपडेट नहीं किया है तो ज़्यादा बेतर यही होगा कि इसको अपडेट ना करें क्योंकि true caller ने कहा है कि ये जो एक error आया है ये जो बग आया है इसको जल्द से जल्द सोल्व कर लिया जाएगा और इस problem को जल्द से जल्द दूर कर लिया जाएगा फिलाल आपके लिए ज्यादा बेतर यही होगा कि आप इसे अपडेट ना करें और अगर आप true caller इस्तेमाल करते हैं तो फिलाल जब तक ये बग दूर ना हो तब तक कम से कम true caller पर UPI का इस्तेमाल ना करें तो दोस्तों इस वीडियो में जो जानकारी हमने आप तक पहुँचाई है और ये जो true caller में ये जो बग आया है उसके बारे में आपको अवेर करवाया है अगर आपको ये पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर ले में और चैनल को सब्सक्राइब कर ले में सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी जरूर दबादे में ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके आपसे जल्द फिर से मुलाकात होगी तब तक के लिए मुझे दीजिए जया जयत नमस्कार जय हिंद जय भारत झाल